हाई फ्रेंड्स मैं हूँ शीतल आज हम बनाएंगे गेहु के आटे के खस्ता स्प्रिंग रोल एकदम रेस्टरॉंट जैसे क्रिस्पी और खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं तो अगर आपने कभी आटे से खस्ता स्प्रिंग रोल नहीं बनाएं तो इस रेसिपी को आप जरूर राई करें तो पहले हम उसके लिए आटा गुंद लेंगे तो एक बावल में हम दो गेहुका आटा ले लेंगे उसमें नमक हम स्वात के अनुसार तक्रिबन डेट टीस्पून जीतना एक टीस्पून जीतना तेल डाल देंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे और हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के रोटी का आटा जैसे हम गुंदते है ऐसा ही आटा गुंद तो आटा एक बार हम अच्छे से गुंद ले हम उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे एक चोथा टीसपूंजीतना तेल लेंगे और आटे को थोड़ा और हम मसल लेंगे और अभी हम इसे ढख कर दस मीट के लिए साइड में रख देंगे 10 मीट के बाद हमारा आठा अच्छे से रेडी हो गया है हम हलका उसे मसल लेंगे और उसमें से हम छोटी छोटी लोईया तो हमें स्प्रिंग रोल की शीट बनानी है इसलिए हम उसकी लोईया छोटी छोटी बनाएंगे ऐसी तो तकरीबन इस रेसिपी से 20 से 25 स्प्रिंग रोल बना सकते है तो लोईया मैंने रेडी कर ली है अभी हम ऐसी लोईया दो ले लेंगे एक जैसी सुखा आठा लगा देंगे और हम छोटी पूरी की तरह दोनों को एक जैसा ही बेल लेंगे तो हमें एक जैसा ही बेल ला है तो एक मैने बेल ली दुसरी भी बेल लेंगे अभी हम साइज चेक कर लेंगे अगर लगे के पूरी छोटी है तो और थोड़ा बेल लेंगे अब देख सकते हो दोनी एक जैसी है, अब एक पूरी ले लेंगे और उस पर, पूरी-पूरी पर हम तेल अच्छे से लगा देंगे, तो डबल रोटी की तरह हमें इसे बेलना है, अच्छे से तेल लगा दिया है, सुखा आटा छिड़क देंगे, दुसरी पूरी रख देंग दबा देंगे और अभी हम इसे बेल लेंगे तो अच्छे से एक जैसा सब जगा पर हमें बेलना है लगे जरुरत सुखा आटा और भी आप ले सकते हो तो आप देख सकते हो तो जीतना पतला आप कर सके उतना पतला इसे हमें बेलना है तो ये तयार है इसी तरीके से मैं दुसरी रोटिया भी बेल लूँगी तो आप देख सकते हो मैंने दोनों एक जैसी पूरी रेडी कर ली है उस पर हम अच्छे से तेल लगा देंगे सुखा आटा छिड़क देंगे दुसरी पूरी रख देंगे और हम इसे बेल लेंगे तो हमारी दुसरी पूरी भी तयार हो गई है आप देख सकते हो इसी तरीके से मैं सारी रोटिया रेडी कर लूँगी और अभी मैंने तवा गरम रख दिया है तो रोटि का जो तवा है वही हमें लेना है हलका गरम है तभी हम उपर की साइड पहले डालेंगे जो बेली है वो और 15 सेकेंड के लिए एक साइड इसे हम सेकेंगे 15 सेकेंड के बाद हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे दुसरी साइड भी हम इसे 15 सेकेंड के लिए होने देंगे और गैस के आँच मैंने मिडियम रखी है तो आप देख सकते हो दुसरी साइड भी अच्छे से हो गई है अभी हम इसे 10 सेकंड दोनों साइड से होने देंगे, तब तक हमारी जो रोटी है, उसके लेयर है वो दोनों अलग हो जाएगे तो इसी तरीके से हमारी spring roll के एकदम पतली sheet ready होगी आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया सी हमारी sheet ready हो गई है तो इसी तरीके से मैं सारी रोटिया बिलती जाओंगी और सिखती जाओंगी और इसे separate करके हम casserole में बंड डब्बे में रखेंगे और अभी हम spring roll का stuffing बना लेंगे तो उसके लिए पैन में एक टेबल स्पून तेल गरम करेंगे उसमें हम एक प्यास ऐसे लंबा काटा हुआ और चार से पांच हरी प्यास को बारिक काटके डाल देंगे प्यास को हम दो मीट के लिए हाई फ्लेम पे सौटे करेंगे तो भी हम थोड़े crunchy vegetable रहने चाहिए इसलिए हाई फ्लेम पर इसे सेखेंगे प्यास जैसे ही हो जाए हम दो टेबल स्पून अधरक मिर्ची और लेसुन का पेस्ट डालेंगे अभी हम उसमें एक गाजर कद्दुकस किया हुआ और एक कैपसिकम लंबा लंबा पतला स्लाइस किया हुआ हम डाल देंगे मिक्स करेंगे इसे भी हम हाई फ्लेम पे ही दो मिट के लिए सौटे करेंगे अगर आपको लगे के तेल कम है तो आप स्यादा भी ले सकते हूँ मैंने नॉन स्टीक लिया है इसलिए मुझे बहुत तेल की जरूरत नहीं पड़ी है तो अब यह अच्छे से हो गया है दो मिनिट के बाद हम उसमें दो कप पतली काटी हुई पत्ता गूबी तो एकदम मैंने बारिक आप देख सकते हो तो जो हम छिल के उतारते है वो नाइफ से मैंने इसे काट लिया है इसा पतला अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे भी हम हाई फ्लेम पे एक मिट के लिए होने देंगे और अगर आपके पास चाइनीज सॉस एक भी नहीं है तो आप चिंक्स का जो हकका नूडल्स का पकेट आता है मसाला का वो पूरा एक डाल दीचे 10 रुपे का इसे लिए आपको ग्रोसरी स्टोर से मिल जाएगा अभी मैं वो नहीं यूज करे हूँ मेरे पास नहीं है तो हम नमक डाल देंगे स्वात के अनुसार अगर आप वो पकेट डाल रहे हो तो आपको नमक डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और अच्छे से मिक्स कर देंगे एक टी स्पून काले मिर्च पावडर या अगर आपको थोड़ा ज्यादा तिखा चाहिए तो वो भी आप ज्यादा ले सकते हैं मैंने हरी मिर्च थोड़ी तिखी डाली है इसलिए मैं एक भी चिली सॉस नहीं ले रही हूँ कि बहुत ज्यादा सोस नहीं लेने है तो अब यह अच्छे से हो गया है हम इसमें हरी प्यास बारिक काटी हुई डालेंगे उसके पत्ते ही मैंने डाले है मिक्स कर देंगे गैस की आँच बंद कर देंगे और हमारा स्टफिंग भी तयार हो गया है तो आप देख सकते हैं एकदम बड़िया साम और हमने इसमें ना ही बहुत सॉस सिर्फ नमक कालि मेरच और सोय सॉस इडाला है और उसे भी शुखा दिया है तो एकदम हमारा स्टफिंग रेडी हो गया है सारी रोटिया मैंने रेडी कर ली है उसके लेयर हम ऐसे अलग कर लेंगे और इधर मैंने तीन बड़े चम्मच गेहूं का आठा और उसमें हम तीन चम्मच जीतना पानी डाल देंगे अच्छे से उसका स्मूध गोल बना लेंगे तो इससे हम हमारे स्प्रिंग रोल चिपकाएंगे तो आप देख सकते हो ऐसा हमें चाहिए लगे तो थोड़ा और भी पानी आप डाल सकते है हमारा स्टफिंग भी ठंडा हो गया है रोटी को मैंने ऐसे रख दिया है एक लेयर को उस पर जीतना आपको स्टफिंग चाहिए उतना डाल दीजिए साइडस में हम बनाई हुई आटे की लई लगा देंगे तो ऐसे हमें पैक करना है आप देख सकते हो और उपर की साइड भी हम थोड़ी लई लगा देंगे ऐसे और स्प्रिंग रोल को हम ऐसे रोल करेंगे एक दम दबा के अच्छे से रोल करना है और लास्ट में थोड़ा और लई लगा देंगे और चिपका देंगे तो आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया सा हमारा स्प्रिंग रोल तयार हो गया है इसी तरीके से मैं आपको दुसरा भी दिखा दूंगी तो जो सिक्की हुई साइड है वो हमें ऐसे उपर रखनी है उस पर हम हमारा स्टफिंग डाल देंगे साइड ऐसे हमें फोल्ड करनी ह तो जीधर हम चिपकाएंगे उधर हमें लई लगाने की जरुरत पड़ेगी तो आटे का पेस्ट है वो लगाएंगे फोल्ड करेंगे ऐसे और उपर की साइड भी अगर आपको लई लगाना है तो आटे का गोल लगा सकते हो और अच्छे से टाइटली रोल करेंगे और से में सप्रिंग रोल तायर हो गए है इसी तरीके से मैं सारे स्प्रिंग रोल बना लोंगी और अभी मैंने तेल गरम हो जाये हम उसके में испरींग रोल डाल देंगे तो तो टेल जब तक गरम होता है तब-ध रखा था अभी गैस की आँच मेडियम कर दी है और दोनों चेंज करके हम इसे crispy golden हो जाये तब तक fry करेंगे तो इसे हमें fry करने में एक से दो मिनिट ही लगता है बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि रोटी भी हमने सेक के लिए है तो ये सेक की हुई रोटी का एकड़ खस्ता ग्रिस्पी हमारा spring roll बनता है तो आप देख सकते हो, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने मैदा इसमें नहीं यूज किया है, इसी तरीके से हम दुसरे spring roll भी fry कर लेंगे, तो मैं साथ में ही बनाती जा रही हो, और साथ में ही इसे fry करती जा रही हो, जट पढ़ spring roll एकदम रेस्टोंट जैसे आप घर प वाच स्प्रिंग रोल की रस्पी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही नही रस्पी के लिए प्लीज अब बैल अकम बटन को प्रेस करें तो घर पे आप ये खस्ता बढ़िया से स्प्रिंग रोल एक बार जरू बनाये और मुझे कमेंट में बताए कि आपको मेरे रसिपी कैसी लगी तो आप देख सकते हो गेहू के आटे के एकदम क्रिस्पी आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये मैदे के नहीं बने है खाना में उठने बढ़िया और क्रिस्पी बने है तो बच्चों से लेके बढ़ो को सबको ये बहुत ही पसंद आएगा तो ये रेस्टरांट जैसे स्प्रिंग रोल आप एक बार घर पे ज़रू बनाए थैंक्यू पो वाचिंग